मद्या परदेश के नर्मदा पुरम में बारिश होते ही किसानों के माते पर बुवाई करनी की चिंता सताने लगी है इस बार किसानों को सोयबीन के बीच पर 2000 रुपे की छूट मिल रही है बारिश के बाद कई किसान खरीफ की फसल सोयबीन की बुवाई का इंतजार कर रही है इसको लेकर किसान सरकारी तो कई अपने स्तर से बीच खरीदने की तयारी कर रही है लेकिन इस बार इस खेती पर एक बार फिर महंगाई की मार पड़ी है दरसल शांसन ने बीज निगम के जरिये बीजों के रेट बढ़ा दिये हैं जो सोयवीन बीज पिछले साल 75-100 रुपे कुइंटल में था वह बढ़कर इस वर्ष 10,100 रुपे कुइंटल पहुँच गया हाला कि किसानों को 2,000 रुपे अनुदान भी दिया जाएगा इसे काटकर सोयवीन बीज 8,100 रुपे कुइंटल में पढ़ेगा अगर बजार से खरीदना पढ़ा तो इसका दाम 10,000 से लेकर 11,000 रुपे तक होगा नर्मदा पुरम जिले में बारिश के बाद किसानों ने धान की रुपाई शुरू कर दी है कहीं कहीं पर सोयवीन भी बोवाई होने लगी है लेकिन बीज के दाम बढ़ने से किसानों में रोश भी है जिले में बीज की भारी किलत है बादार में सोयवीन बीज 7,000 रुपे कुइंटल में मिल रहा है किसानों ने सरकार से 2,000 की जगा 5,000 रुपे अनुदान दिये जाने की मांग की है बीज निगम ने खरीब फसलों के बीजों के जो दाम जारी किये हैं इसमें 15 वर्ष तक की अवदी वाला बीज 10,100 रुपे प्रती कुइंटल हो गया इसमें 2,000 रुपे अनुदान गटाने पर 8,100 रुपे कुइंटल मिल के दर पर मिलेगा जबकि पिछले साथ इसके दाम 75 रुपे प्रती कुइंटल थे इसमें 26 रुपे कुइंटल की बड़ा उतरी होई है विरुड़ पोट, मार्केटाम्स, टीव झाला यर साथ आम 25 रुपे कुई है